हेलो दोस्तों, welcome back to my channel craze for study. दोस्तों, आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्लास सिक्स का English lesson थ्री हम स्टार्ट कर रहे हैं। इस चैप्टर का नाम है Lata Mangeshkar the melody queen. तो पहले हम वार्मर पढ़ लेते हैं। वार्मर में आपको दो क्वेश्चन मिलेंगे। पहला क्वेश्चन है, have you ever heard any song sung by Lata, यानी कि आपने कोई गाना, लता का कोई गाना सुना है। इसका आंसर देखते हैं। Yes, I heard many song sung by Lata Mangeshkar. हाँ, हमने या मैंने बहुत सारा गाना Lata Mangeshkar के द्वारा गाया हुआ सुना है। और दूसरा क्वेश्चन है कि what do you like about her voice, क्या आप उनकी आवाज़ को पसंद करते हैं। इसका आंसर होगा her voice is awesome, I love their voice. Her voice is awesome यानी उनकी आवाज़ बेजोड़ है या फिर बहुत ही अच्छी है। I love their voice, मुझे उनकी आवाज़ बहुत पसंद है। तो ये दोनों क्वेश्चन हमारा हो गया। अब यहाँ पे देखते हैं, ए मेरे वतन के लोगों ज़रा आँख में भर लो पानी, जो शहीद हुए हैं उनकी ज़रा याद करो कुर्बानी। तो ये लाइन जो है Lata Mangeshkar के द्वारा गाया हुआ गाना है। ये एक देशभक्ति सॉन्ग है जो आप लोगों ने तो हंड्रेड परसेंट सुना ही होगा, क्योंकि ये सॉन्ग जो है बहुत ज़्यादा फेमस है और बहुत ज़्यादा अच्छा भी है। तो ये लाइन दिया गया है ए मेरे वतन के लोगों, उस गाने का। दोस्तों, हम इस चैप्टर को पढ़ने से पहले इस चैप्टर में दिए गए कुछ वर्ड मीनिंग देख लेते हैं, जिससे कि हमें जब हम ये चैप्टर पढ़ेंगे तो हमें समझने में बहुत आसानी होगी। तो यहाँ पे देखिए, पहला वर्ड क्या है हमारा, टीयर्स। टीयर्स मतलब आंसू। रोल डाउन, रोल डाउन ये जो है फ्रेज है, ठीक है। रोल डाउन मतलब लुढ़क पड़े, अनचेक्ड बिना बाधा के। विप यानी रोना, लाइक समान या की तरह। पेट्रियोटिक मतलब देशभक्ति भरा। एग्रेशन यानी प्रथम आक्रमण या धावा। इमोर्टलाइज्ड, इमोर्टलाइज्ड मतलब अमर करना। हीरोइक मतलब नायकत्वपूर्ण। डीड्स कारनामे या कार्य। सोल्जर सैनिक। सेक्रीफाइस यानी कि त्याग करना या फिर बलिदान। सिंस then, since then भी फ्रेज है। सिंस then मतलब तब से। एपिटोम यानी प्रतीक। निकनेम यानी उपनाम। मेलोडी यानी मधुर स्वर या सुरीलापन। रिसाइड रहना या बसना। नोटेड नामी या ख्यात। क्लासिकल यानी शास्त्रीय। थिएटर यानी रंगमंच या रंगशाला। आर्टिस्ट यानी कि कलाकार। लास्ट आखिरी। यूज्ड टू अभ्यस्त होना। इन ऑर्डर टू ये भी फ्रेज है। इन ऑर्डर टू यानी कि क्रम में।
आइडेंटिफाई यानी पहचानना, सोन यानी शीघ्र, लेटर यानी बाद का, रीनेम पुनः नाम देना, नेटिव यानी जन्म स्थान, नेम्ड यानी नाम दिया गया, कैरेक्टर यानी चरित्र, प्लेज यानी नाटक, वेल नॉन प्रसिद्ध या जाना माना, डायरेक्टर यानी निर्देशक, यंगेस्ट सबसे छोटी, सेवरल यानी अनेक, ऑनर सम्मान, इंक्लूड शामिल करना, इन एडिशन टू साथ साथ के अलावे, जर्नलिस्ट यानी पत्रकार, एसोसिएशन यानी संघ, प्लेबैक सिंगर पार्श्व गायिका, अनयूजुअल अस्वाभाविक या असाधारण, गेस्चर यानी चेष्टा या हाव भाव, प्रमोट यानी कि बढ़ावा देना या प्रोत्साहित, टू गिव अप त्याग करना, लाइफ टाइम यानी जीवन काल या जीवन भर, अचीवमेंट यानी उपलब्धि, सिविलियन संबंधी या नागरिकोचित, टू स्टैंड एज प्रतिनिधित्व करना, बडिंग यानी कि उभरता हुआ, वोकलिस्ट यानी कि गायक, गाइडिंग प्रिंसिपल मूल आत्मा या मार्गदर्शक सिद्धांत। दोस्तों आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और इसको याद कर लीजिएगा तो बहुत ही अच्छा होगा, क्योंकि ये वर्ड मीनिंग जो है आपको बहुत जगह देखने को मिलेंगे और इस चैप्टर के लिए तो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अगर आपको ये सारा वर्ड मीनिंग याद रहेगा तो जब आप इस चैप्टर को पढ़ेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और फिर दूसरे पेज में जो लिखा हुआ है यहाँ पे इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग, ताकि आपको आसानी हो वर्ड मीनिंग याद करने में। तो चलिए हमने इसका वर्ड मीनिंग देख लिया, तो अब हम इस चैप्टर को पढ़ते हैं। Tears rolled down unchecked and Nehru wept like a child to hear the patriotic song. यानी कि जब जवाहरलाल नेहरू ने इनका ये गाना सुना था, ए मेरे वतन के लोगों, तब वो एक बच्चे की तरह फफक कर रोने लगे थे। उनके आंखों से आंसू आ गया था इस गाने को सुनकर। It was soon after the Chinese aggression in 1962। यह बात उन्नीस सौ बासठ ईस्वी के चाइनीज एग्रेशन, चाइनीज आक्रमण के बाद की है। Lata's song immortalized the heroic deeds of our soldiers who sacrificed their lives for the country.
लता के इस गाने ने देश के शहीदों के बलिदान को अमर बना दिया। Since then this song has become the epitome of the patriotic song. उसी के बाद से ये गाना जो है देशभक्ति के गीतों का साकार रूप बन गया और मतलब कि एक शानदार प्रतीक बन गया ये देशभक्ति गाने का। Lata Mangeshkar the singer of Ae Mere Watan is nicknamed Swar Samrajni यानी melody queen and Swar Kokila. Lata Mangeshkar जो कि ए मेरे वतन लोगों की गायिका हैं, उनका निक नेम स्वर साम्राज्ञी है और स्वर कोकिला है। She was born on 28 September 1929 in Maharashtrian family residing in Indore in Madhya Pradesh. यानी कि इनका जन्म 28 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में एक महाराष्ट्रियन फैमिली में हुआ था जो कि मध्य प्रदेश के इंदौर में रहते थे। Her father Dinanath Mangeshkar was himself a noted classical singer and theatre artist. इनके पिता दीनानाथ मंगेशकर एक शास्त्रीय क्या थे, संगीतकार या फिर गायक बोल सकते हैं, शास्त्रीय गायक और थिएटर आर्टिस्ट यानी रंगमंच कलाकार थे। Her mother's name was Sudhamati. उनकी माँ का नाम सुधमती था। The family's last name used to be Hardikar but Dinanath changed it to Mangeshkar in order to identify his family with his native town Mangeshi in Goa. इनके फैमिली में लास्ट नेम हर्दिकर यूज होता था, जैसे कि सबका सरनेम होता है वैसे इनका सरनेम हर्दिकर था। लेकिन इनके पिता ने दीनानाथ ने अपने जन्म के शहर की याद बनाए रखने के लिए इसे हर्दिकर से मंगेशकर में बदल दिया, जो कि गोवा में था मंगेशी नाम का। Lata was named Hridaya at her birth. Lata के जन्म का नाम यानी कि उनके बचपन का नाम था Hridaya. Her parents later renamed her Lata after a female character Latika in one of her father's plays. उनके पिता ने एक लतिका नाम के कैरेक्टर के नाम पर उनका नाम बदल के लता रख दिया। The famous singers Asha Bhosle and Usha Mangeshkar are her younger sister. मतलब कि प्रसिद्ध गायिका आशा भोसले और उषा मंगेशकर उनकी छोटी बहनें हैं। Her younger brother Hridaynath is a well known music director. उनके छोटे भाई हृदयनाथ जाने माने संगीत निर्देशक हैं। Meena is the youngest sister. Meena उनकी सबसे छोटी बहन है। यानी कि Lata Mangeshkar चार बहनें हैं, एक Lata Mangeshkar खुद, आशा भोसले, उषा मंगेशकर और मीना।
Lata Mangeshkar has won several awards and honours including Padma Bhushan, Padma Vibhushan, Dada Saheb Phalke award, Maharashtra Bhushan award, N T R national award in addition to three national film awards, twelve Bengal film journalist association award and Filmfare best female playback singer award. Lata Mangeshkar ने बहुत सारे अवार्ड जीते, जैसे कि पद्म भूषण, पद्म विभूषण, दादा साहब फाल्के अवार्ड और Maharashtra Bhushan award, N T R national award और तीन अवार्ड उन्होंने नेशनल फ़िल्म अवार्ड जीता। तीन अवार्ड जीता उन्होंने नेशनल फ़िल्म अवार्ड का और बारह Bengal film journalist association award. उसके बाद उन्होंने Filmfare best female playback singer का अवार्ड भी जीता। In 1969 she made the unusual gesture of giving up the Filmfare best female playback singer award in order to promote fresh talent. उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में Lata Mangeshkar ने Filmfare best female playback singer award को छोड़ दिया, क्योंकि नए नए उभरते हुए सितारों को आगे आने देने के लिए उन्होंने ये अवार्ड छोड़ दिया, क्योंकि वो चाहती थी कि जो नए नए उभरते हुए सितारे हैं वो आगे आए, उनको ये अवार्ड मिले, तो इसलिए उन्होंने ये अवार्ड छोड़ दिया। She was later awarded Filmfare lifetime achievement award in 1993। बाद में उनको जीवन काल की उपलब्धि के लिए उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में फिल्म फेयर का अवार्ड दिया गया। She has also won the highest civilian award of the country Bharat Ratna 2001। 2001 में उन्होंने भारत का सर्वश्रेष्ठ नागरिक पुरस्कार भारत रत्न भारत रत्न अवार्ड भी जीता। Our country is proud of her and she stands as guiding principle for our young budding vocalist. Our country is proud of her यानी कि हमारा देश उन पर गर्व करता है और वो उभरते हुए गायकों के लिए आदर्श की मूल आत्मा है। जो उभरते हुए गायक हैं उनको उनसे सीख लेनी चाहिए। सो फ्रेंड्स, हमारा आज का वीडियो यहाँ पे कंप्लीट होता है और हम नेक्स्ट वीडियो में इस चैप्टर में दिए गए सभी क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। एंड इस चैप्टर से रिलेटेड आपको कहीं पे कोई डाउट हो रहा हो या फिर कहीं पे कुछ समझ में नहीं आया हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। एंड वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।